जो बाप जी साहब को बहुत प्रिय थी और उनकी कृपा से सौभाग्यवश मैंने बाप जी साहब के मुखारबिंद से इस गज़ल का कई बार बाप जी उल्लेख अपने वचनों में फरमाते थे। एक सूफी संत हुए नागौर में ही और बहुत अरसा नहीं हुआ, बाप जी साहब जब नागौर पधारे तब वो जो फ़कीर साहब थे जिनकी ये गज़ल बनाई हुई है, वो तो शायद उसके कुछ ही समय पहले अपने धाम पधार गए थे, लेकिन उनके शिष्य और उनके शिष्य के शिष्य, यानी उनके सेवक और उनके जिनको अपन कहते हैं गुरु और दादा गुरु, तो दादा गुरु जी तो नहीं थे, गुरु जी थे और गुरु जी के एक प्रिय शिष्य और थे। बस मुसलमानों की बड़ी बस्ती है नागौर में, कोई उनको मानने वाला नहीं था। उन्होंने सुना कि कोई फ़कीर साहब आए हैं, बाप जी के बारे में सुना कि कोई फ़कीर साहब आए हैं और बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं। कुछ सुना तो बाप जी के दर्शनों के लिए आए और राठौड़ी कुआं में जो रामद्वारा है उसमें जब बाप जी विराजते थे तब वो फ़कीर साहब के शिष्य और उनके शिष्य के शिष्य बाप जी के दर्शनों के लिए आए। मैंने तो उन फ़कीर साहब के और उनके जो प्रथम पीढ़ी के शिष्य यानी कि जो उनके उत्तराधिकारी थे उनका दर्शन नहीं किया, लेकिन जो अहमद साहब तीसरी पीढ़ी के उनके सेवक थे उनका मैंने भी दर्शन किया। और वो अक्सर गुरुद्वारा आते थे। इतना पवित्र आचरण, बड़े बुजुर्ग हो गए, बाप जी साहब के धाम पधारने के बाद तक कुछ वर्षों तक रहे दुनिया में और अब तो नहीं है। काफ़ी बाप जी साहब से उम्र में बड़े थे। जब बकरा ईद का समय आता तो एक दिन पहले, हमेशा नियम से तो बाप जी के दर्शनों को नहीं आते थे, कभी कभार आते आते तो बड़ी परमार्थी बातें करते और उनके दादा गुरु साहब ने जो फरमाया और जो दूसरे सूफी संतों के कलाम हैं उनके बारे में जो चीज़ उनको समझ में नहीं आती वो बाप जी साहब से पूछते थे। उनके मन में ये भरोसा हो गया था कि मेरे दादा गुरु साहब और बाप जी साहब दरअसल में एक ही सिद्धांत के संत हैं। तो जब बकरा ईद का समय आता था तो उसके एक दिन पहले गुरुद्वारे में शाम को आए, दोपहर के बाद आए। दोपहर के बाद में आए तो बाप जी साहब खुश हुए, उनको देख के प्रसन्न होते थे। तो बाप साहब ने कहा कि अहमद भाई साहब आप आ गए, बहुत अच्छा किए, बहुत दिनों से आए नहीं। बोला आज तो आ गया हूँ बाप जी, और आज तो मैं अपने घर वापस नहीं जाऊँगा क्योंकि कल बकरा ईद है। उनकी एक छोटी सी कोठरी नागौर के गुरुद्वारे से एक किलोमीटर से कम फासले पर सादी एक कोटरी कच्ची पक्की, कच्ची तो नहीं थी मिट्टी के, तो वहाँ पे जिप्सम के बनते हैं कमरे उन दिनों में, उसमें अपने हाथ से बनाते और खाते थे। तो बोला कि कल तो मैं अपने घर नहीं जाऊंगा क्योंकि हमारे यहाँ बकरा ईद है और उस मोहल्ले में घर घर में काटे जाते हैं बकरे और नालियों में बहता है खून, लोग इधर से उधर थालियों में लेकर के एक दूसरे को सौगात देने के लिए क्या लेके जाते हैं, काटे हुए जानवरों का मांस मट्टी। तो मेरे लिए कल तो जाना बड़ा मुश्किल है, तो मैं तो यहीं रह जाऊंगा। बाप जी साहब ने कहा अरे ये तो बहुत खुशी की बात है, आप तो यहीं रहा कीजिए, चाहे आप जाते ही क्यों हैं, जब इच्छा हो तो कभी गए नहीं तो यहीं रहो। तो बोला नहीं कल तो रहूँगा। ऐसा उनका पवित्र आचरण था। स्वयं शरीर से मुसलमान थे और उसी मोहल्ले में रहते थे, अपने हाथ से बना के खाते थे। तो उनके दादा गुरु साहब की ये गज़ल है, तो बाप जी साहब को बड़ी प्रिय थी। बाप जी साहब इसका उल्लेख किया करते थे। माबूद बराबर कोई मुर्शिद न करेगा, मंजिल को न पहुँचेगा, मुसीबत में मरेगा। माबूद यानी खुदा, परमात्मा जिसे हम कहते हैं, उसे फारसी भाषा में माबूद कहा जाता होगा। तो माबूद के बराबर जो कोई अपने मुर्शिद यानी गुरु को नहीं मानेगा, यानी परमात्मा में और खुदा में छोटे और बड़े का फर्क कोई मानेगा, तो अपनी असली मंजिल पर वो कभी पहुंच नहीं पाएगा और मुसीबत में तो पहले से ही है, तो यहीं रह जाएगा, यहीं जन्मेगा, यहीं मरेगा, मुसीबत में ही मरेगा। अपने सनातन धर्म में तो एक शाखा सनातन धर्म के आदि से ये दृढ़ मान्यता है कि परमात्मा में और उनका भेद देने वाले गुरु में कोई फर्क नहीं। अभी तीन चार दिन पहले खरवाओं में भी इस बात का उल्लेख हुआ था। अपन ने जब विचार किया था उस समय माता साहब की महिमा के बारे में, तब भी मैंने निवेदन किया था कि उपनिषदों में श्वेता श्वेतरोपनिषद श्लोक छः तेईस, वहाँ पे उपनिषदकार ऋषि फरमाते हैं, यस्य देवे परा भक्ति यथा देवे तथा गुरो तस्येते कथिता यर्था प्रकाशन्ते महात्मन। कि जिसकी पराभक्ति जैसी परमात्मा में यानी भगवंत में है, वैसी यदि अपने गुरुदेव में न हो तो उसके सामने उपनिषदों के ज्ञान खंड की बातें न कहनी चाहिए न सुननी चाहिए। वो अधिकारी नहीं है, तत्व की बात बताने के लायक ही नहीं है। ये तो बहुत पुराने समय के शास्त्र ऐसा कहते हैं। संतमत का तो मूल सिद्धांत ही है कि गुरु परमात्मा ही है, बल्कि संतमत तो यह कहता है कि परमात्मा और गुरु हैं तो एक ही, लेकिन हमारे ऊपर उपकार गुरुदेव के ज़्यादा हैं, इसलिए संतों ने इस बात को, इस बात की गंभीरता को हमें समझाने के लिए यहाँ तक फरमाया कि गुरु तो परमात्मा से बड़े हैं। सतगुरु कबीर साहब जी के वचन हैं, बिन सतगुरु उपदेश सुर नर मुनि नहीं निस्तरे, ब्रह्मा विष्णु महेश और सकल जीव को गिने। बिना सतगुरु के उपदेश के जगत से यानी भवसागर से निस्तार किसी का भी हो नहीं सकता। अब कोई चाहे कितनी बड़ी हैसियत का हो, ब्रह्मा विष्णु महेश के बराबर भी हो, तो भी पार नहीं पा पाएंगे, भवसागर में ही रह जाएंगे। तो बाकी जीवों की क्या गिनती। ऐसा नहीं है कि कबीर साहब ने फरमाया, उपनिषदों में लिखा हुआ है। अभी हमारे वर्तमान समय में सनातन धर्म में हिंदी भाषा का सबसे महत्वपूर्ण आदरणीय ग्रंथ है रामचरितमानस। उसमें गोसाई जी ने अभी चार सौ पैंतालीस छियालीस नहीं चार सौ सैंतालीस वर्ष पहले फरमाया, गुरु बिन भव निधि तरई न कोई, जो बिरंचि शंकर सम होई। चाहे ब्रह्मा जी और शंकर जी के समान ऊंची हैसियत का कोई हो, तब भी भवसागर से पार नहीं पाएंगे बिना गुरुदेव की दया के। यही बात, लेकिन इस्लाम में ऐसा नहीं है। जो इस्लाम में शरीयत के पाबंदी हैं, जो शरीयत को ज़्यादा महत्व देते हैं और फिर कर्मकांड के उसके बाहरी अर्थों में उलझ गए। महापुरुषों का तो ऐसा उपदेश नहीं था, लेकिन अब जो इस समय है वही है, इसका क्या किया जाए, वो तो सुनने को भी तैयार नहीं होते। लेकिन ये जो कलाम अपन आज पढ़ रहे हैं, ये सूफी फकीर साहब का है, वो स्वयं शरीर से मुसलमान ही थे। तो आपने कहा है कि तो इस्लाम में खुदा के अलावा किसी के पाँव छूने पर ये बेअदबी है खुदा की, और किसी के सामने सर नहीं झुकाया जाता, केवल खुदा के सामने ही सर झुकाया जाता है। क्यों? क्यों कहते हैं कि इंसान तो मट्टी का पुतला है, इसके सामने सर कैसे झुकाएं, जो जन्म मृत्यु में पड़ा है उसके सामने सर कैसे झुकाएं। तो ये भ्रम दूर करने की महापुरुषों ने कोशिश की। तो ये अब्दू साहब जिनका ये कलाम अपन आज विचार कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उनका नाम अब्दू साहब था और ये शब्द संग्रह में बाप जी ने छपवाया है, छपा हुआ है। माबूद बराबर कोई मुर्शिद न करेगा, मंजिल को न पहुँचेगा, मुसीबत में मरेगा। जो कोई गुरुदेव के बराबर मुर्शिद यानी अपने गुरुदेव को नहीं मान पाएगा, वो ठेठ मंजिल पर कभी पहुँच नहीं पाएगा। ये स्वयं सच्चे मालिक का, उस सच्चे रब का बनाया हुआ कानून है। वो मुसीबत में जन्मा है तो मुसीबत में मर जाएगा, यानी मुसीबत से छुटकारा नहीं होगा। सनातन धर्म में भी, चूँकि सनातन धर्म का कलेवर बहुत बड़ा है, बहुत सारी शाखाएँ हो गई, अपने अपने सिद्धांतों को तोड़ मरोड़ करके बहुत से लोगों ने उसके अलग अलग फिरके बना दिए। इस समय सनातन धर्म के सत साहित्य का प्रचार करने में अग्रगण्य संस्था है गीता प्रेस गोरखपुर। वहाँ पे जो कुछ वर्षों यानी कुछ दशकों पहले जो उसके अध्यक्ष रहे वो महात्मा जी भी राजस्थान के ही थे। उनके उधर बहुत ख्याति भी है और यहाँ गोरखपुर में भी रहे थे। उन्होंने भी ऐसा कह दिया तो लोगों ने जो, जो यहाँ कोई गलत बात का प्रचार कर देता है तो आम तौर पर काल जो है उसकी मदद करता है। सच्चे सिद्धांत पर पर्दा डालना काल और माया का स्वभाव है। तो उनकी उनकी बात का उधर बहुत ज़्यादा असर है हमारे राजस्थान में। उन महात्मा जी का नाम लेना ठीक नहीं है। उनके बहुत से अनुयायी हैं जो उन पर श्रद्धा रखते हैं, अच्छी ही बातें बताते रहे होंगे, लेकिन उन्होंने कह दिया कि यदि गुरु सच्चा नहीं मिलता तो कोई बात नहीं। गुरु कहाँ से करें, गुरु मिलते नहीं हैं, पूर्ण गुरु मिलते नहीं हैं, इसलिए पूरे गुरु नहीं मिले तो भी परमात्मा से प्रेम करना चाहिए, उनका भी काम बन सकता है। उनकी लिखी हुई पुस्तक भी है एक, वो भी मैंने पढ़ी, ये उनके विचार हैं, लेकिन ये बात गलत है। उनका, उनकी जो जानकारी और ज्ञान या मान्यता है वो अधूरी है, संतमत के हिसाब से वो त्रुटिपूर्ण है। और जब उपनिषद ये कहता है कि जैसी पराभक्ति गुरुदेव में, जैसी पराभक्ति परमात्मा में है वैसी गुरुदेव में होनी ही चाहिए, तब वो जो आज गीता प्रेस के अध्यक्ष बन गए वो कौन से नियम को बदल सकते हैं? उपनिषदों के ऋषियों से ज़्यादा जानकार हो गए क्या? लेकिन अपन उनकी निंदा स्तुति में नहीं पढ़ना चाहते। माबूद बराबर कोई मुर्शिद न करेगा, मंजिल को न पहुँचेगा, मुसीबत में मरेगा। नादान है कोई और इससे भी ज़्यादा, अल्लाह में और पीर में जो फ़र्क करेगा। अब्दुल साहब फरमाते हैं कि उससे ज़्यादा नादान और दूसरा कौन होगा जो अल्लाह में और गुरुदेव में अंतर समझेगा, यानी परमात्मा को, अल्लाह को, खुदा को बड़ा मानेगा और गुरुदेव को अपने जैसा इंसान मान ले, अपने से भले बड़ा मान ले लेकिन परमात्मा से छोटा मान लेगा तो गलती हो जाएगी।
अब ये बातें इस्लाम में तो कहना कुफर हो जाता है। अगर किसी उन लोगों में बहुत से फिरके हैं, कट्टरवाद ज़्यादा है, कोई नाराज़ हो जाए तो फतवे जारी कर देते हैं, लेकिन उन्होंने फरमाया, नागौर में विराजते थे तो नागौर में ऐसे महापुरुष विराजते रहे और उनकी बात को सुनने वाला एक आदमी मिला, और उस एक आदमी यानी उनके जो सेवक थे उनको भी एक ही आदमी मिला। और आज अब कुछ भी नहीं है। लोहारपुरा से बडली की तरफ जाते हैं तो एक जगह मैंने देखा घूरा होता है, घूरा अपने यहाँ जहाँ पे घरों की राख और कचरा डाला जाता है, उसके किनारे पर एक छोटी सी जो न चबूतरा बना हुआ है, वो उन महात्मा जी की दरगाह है बस, और कोई नहीं। दुनिया उनकी कीमत नहीं करती, लेकिन बाप जी साहब को बड़े प्रिय थे। नादान है कोई और इससे भी ज़्यादा अल्लाह में और पीर में जो फ़र्क करेगा। आप तो ऐसा कहते हैं कि जो अल्लाह में और गुरुदेव में फ़र्क मानता है, छोटा बड़ा मानता है, वो तो नादान है, उससे ज़्यादा नादान कोई क्या होगा। कारण ऐसा है कि हैं तो मालिक ही सबसे बड़े, लेकिन जो उनसे एक रूप हो गए उनमें फिर उनमें फ़र्क कैसे किया जा सकता है। दूसरी बात, जो परमात्मा साक्षी रूप है, सबसे बड़े हैं, दयालु हैं, हम सबके स्वामी हैं, कोई फ़र्क नहीं, इस बात में तो कोई इनकार नहीं। लेकिन उनकी दया का, उनकी महिमा का इजहार, उनसे प्रेम करने का तरीका, प्रेम करके उनको प्राप्त करने का, उनके दीदार प्राप्त करने का तरीका और जरिया तो गुरुदेव ही हैं। तब यदि गुरुदेव को छोटा मान लिया तो फिर उन परमात्मा की दीदार हमें कौन करवाएगा, कैसे हम कर पाएंगे? कोई कर पाया नहीं है आज तक। इसलिए संतों ने कहा कि वो नादान हैं जो ऐसा कह देते हैं। तो दरअसल में जा सबको कौन परमात्मा के दीदार की पड़ी है। प्रभु दर्शन दें, उनके दर्शन ही हमें इस जीवन में मिल जाए और हमारा जीवन सफल हो जाए, ऐसी सच्ची चाहना कितने परमार्थियों के दिल में होती है? नहीं होती, क्योंकि सच्चे परमार्थ के ग्राहक कोई इक्के दुक्के ही होते हैं। खुद आप ही कहता है कुरान में यदुल्लाह, क्यों पैर पे मुर्शिद के कोई सिर न धरेगा। इस्लाम में किसी के सर पाँव पर सर टेक करके प्रणाम करना मना है। वो सलाम करते हैं लेकिन पाँव पे सर नहीं रख सकते। क्यों कि जिसके पाँव पे सर रखेंगे वो मिट्टी का पुतला है, खाकसार है, खाक यानी मिट्टी, मिट्टी का पुतला है। उस मरणशील प्राणी के पाँव पर सर कैसे रखा जाए? खुदा के सामने हम सर झुकाते हैं और किसी के सामने सर झुकाना कुफ्र है।
तब कुरान में एक जगह उल्लेख आता है यदुल्लाह, उसका अर्थ ये होता है कि खुदा का हाथ मुर्शिद का हाथ है। यदुल्लाह का ये मतलब होता है, अरबी भाषा का शब्द होगा। हम, मुझे तो अरबी भाषा की ज़्यादा जानकारी, ज़्यादा क्या जानकारी है ही नहीं, लेकिन इसका अर्थ बाप जी साहब जो फरमाते थे कि यदुल्लाह का मतलब होता है खुदा का हाथ है वो गुरु का हाथ है, या गुरु का हाथ है वो खुदा का हाथ है। यदुल्लाह यानी खुदा का हाथ गुरु का हाथ एक ही है। तो मुर्शिद वो सूफी संत मुर्शिद साहब फरमाते हैं कि खुद कुरान में कहता है, खुद कुरान में आप ही कहता है यदुल्लाह, क्यों पैर पे मुर्शिद के कोई सिर न धरेगा। जब खुदा का हाथ और परमात्मा का हाथ और गुरुदेव का हाथ एक हो गया, तब फिर गुरुदेव के पैर और खुदा के पैर भी एक हो गए, गुरुदेव के चरण ही खुदा के चरण हो गए। जब उनका हाथ, गुरुदेव का हाथ, परमात्मा या खुदा का हाथ, तब गुरुदेव के पैर खुदा के पैर क्यों नहीं हुए? तब गुरुदेव की नज़र खुदा की नज़र हुई, गुरुदेव की कृपा खु-, खु-, खुदा की कृपा हुई, तो फिर गुरुदेव के चरण भी खुदा के चरण हैं, तो फिर उनके ऊपर पाँव कोई क्यों नहीं रखेगा? अब कोई ये कह दे कि ये बात गलत कही हुई है, तब तो क्या है, फतवा जारी हो जाता है और फतवे में जान बचाना मुश्किल हो जाता है। इसलिए इस बात को प्रश्नवाचक तरीके से कह करके इस गज़ल में आपने फरमाया कि खुद आप ही कहता है कुरान में यदुल्लाह। खुद कुरान तो खुदा का कलाम है, खुदा के मुखारबिंद से निकली, मोहम्मद साहब ने कलमबद्ध किया, जगत में इसको प्रकट किया। उसमें यह है उल्लेख कि मुर्शिद का हाथ गुरु का हाथ, गुरु मुर्शिद और गुरु का हाथ खुदा का हाथ। तब ये प्रश्न यानी शंका जाहिर करते हैं, क्योंकि खुलासा कह दें तब तो दुश्मनी मोल ले लेते हैं लोग। तो ये प्रश्नवाचक तरीके से एक प्रश्न खड़ा किया कि तब खुदा के पैर और मुर्शिद के पैर में कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए, तब मुर्शिद के पैर पे कोई अपना सर क्यों नहीं रखेगा? अब इसका जवाब तो कोई देते नहीं है, कोई देने किसी के पास जवाब है नहीं, लेकिन जिज्ञासुओं को जो सत्य के खोजी हैं उनको समझाने के लिए अब्दू साहब फरमाते हैं कि फिर मुर्शिद के पैर पे कोई अपना सर क्यों नहीं रखेगा, रखना ही चाहिए। मौलाना जो हमें सिखाते हैं बातें कुछ और ही, कोई दीदा व दानिश्ता कुएं में न पड़ेगा। अब आप कहते हैं कि जो मौलवी लोग हैं, मुल्ला लोग हैं, वो तो हमें कई अलग तरह की बातें बताते हैं। वो तो कहते हैं कि खुदा के बराबर किसी के बारे में कल्पना करना भी गुनाह है, किसी के चरणों पर, किसी के पैर पे सर रख देना तो गुनाह है, कुफर है, और कुफर की वो तो दीन से बाहर हो जाएगा। दीन यानी जैसे अपन दीनदार हैं, यानी अपन परमार्थी हैं, किसी परमार्थ सिद्धांत को मानने वाले हैं। जो दीन नहीं है, दीन दीन का मतलब दीनता वाला दीन नहीं है। फारसी भाषा में दीन का मतलब होता है कि परमार्थी रास्ता, तरीका, सिद्धांत और उसके अनुयायी, दीनदार। जैसे कहते हैं कि दो दीन का भरम मिटाया कबीर साहब के बारे में, महिमा में गरीबदास साहब ने कहा। दो दिन का मतलब दो फिरके हुए बड़े, इन फिरकों में और छोटे फिरके होंगे। दो बड़े फिरके कौन से हुए? दो दीन यानी एक इस्लाम मुसलमानों का, एक हिंदुओं का। तो दोनों के अंदर जो भ्रम और पाखंड और संशय और गलत रीति रिवाज प्रचलित हो गए हैं, उनको सदगुरु कबीर साहब जी ने दया करके मिटाया, दूर किया, जो उनकी सेवा में उनको समझाया कि तत्व की बात कुछ और है और तुम जो कट्टरपंथ पकड़ करके बैठे हो वो कुछ गलत है, उसमें हमारा फ़ायदा नहीं है। तो दीन का मतलब यहाँ यह होता है। तो मुलना जो है वो कहते हैं कि यदि किसी इंसान के सर पर अपना मस्तक टिकाएं तो वो दीन से बाहर हो जाएगा, यानी वो काफिर हो जाएगा। काफिर यानी एक तरह से मन ये समझ लें कि दीनदार यानी परमार्थी या गुरुमुखता, और काफिर यानी नास्तिक, जो खुदा के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता वो काफिर। इसका मतलब तो यही होना चाहिए, लेकिन आजकल वो लोग ये मतलब निकालते हैं जो इस्लाम को नहीं मानते वो सारे ही काफिर हैं, एक यही रास्ता और कोई रास्ता नहीं है। ये भी उनकी अपनी अपनी धारणा है, गलत है कि सही है, जैसे भी है। मुलना जो हमें सिखाते हैं बातें कुछ और ही, कोई दीदा व दानिस्ता कोई में पड़ेगा। अब्दुल साहब फरमाते हैं कि भाई मुल्ला लोग तो हमें कोई अलग तरह की बातें बताते हैं, लेकिन जिसके आँखें हैं और जो समझदार है, दीदा यानी दीदा यानी नज़र, आँख वाला, कहते हैं तुम्हारे दीदा फूट गए क्या, यानी तुम्हारे आंखें नहीं है, नज़र नहीं है क्या, दिखता नहीं है क्या, ऐसा कहा जाता है। तो कोई दीदा व दानिस्ता यानी कोई नज़र वाला और समझदार भी कुएं में गिरेगा क्या दूसरे के कहने से? सामने दिखता है ना कुआं, कैसे कूद जाए, कोई कहे कि इस, इस रास्ते पर चलो उतर जाओ अंदर, तो दीदा और दानिस्ता उस कुएं में नहीं गिरेगा। कहेगा ऐसे कैसे गिर जाए तुम्हारे कहने से, मरना है क्या हमको? तो आप फरमाते हैं कि मुल्ला लोग जो कहते हैं उनके कहने से क्या होता है, जब सामने नज़र आता है, जब कुरान में स्वयं खुदा का कलाम है कि जो मुर्शिद का हाथ है वो मेरा हाथ है, खुद कुरान में आप ही कहता है यदुल्लाह, तब जो है ना वो मुर्शिद में और खुदा में कोई फ़र्क मानता है या हमें फ़र्क बताता है और हम उस बात को मानते हैं, तो ये तो हम दूसरों के कहने से कुएँ में उतरने वाली बात हो गई, तो मरेंगे। तो कौन गिरेगा? जिसके विवेक की आंख नहीं है। विवेक की आंख है वो लकीर के फकीर नहीं होते, तत्व की बात खोज करते हैं, तत्व की बात मानते हैं। कोई दीदा व दानिस्ता कुएं में न पड़ेगा, जो मुर्शिद का कहना है वही कहना है खुदा का, किसी की भी न मानेगा अबदू ही अरेगा। जो गुरुदेव का कहना है, गुरुदेव के वचन है, गुरुदेव की आज्ञा है, गुरुदेव का फरमान है, वही खुदा की मौज है। इस बात को संतों ने अपने को किस तरह से समझाया कि मालिक की मौज मालिक जैसे अगम है, गुप्त हैं, वैसे ही मालिक की मौज भी हमेशा छिपी हुई और गुप्त होती है। प्रकट कैसे होती है? मुर्शिद के मुखारबिंद से। यानी गुरुदेव ने कुछ कह दिया, वो मालिक की मौज है, दुर्गर से आया हुआ आदेश है। हमारे पास कोई लिखित में तो चिट्ठी सतदेश से आएगी नहीं। उनकी मौज क्या है हम समझ नहीं पाएंगे, उनकी आज्ञा क्या है किसी काम के लिए करने की है कि नहीं है, हमारा भला किस में है, हमारी गलती है उससे हमें रुकना है, हमारी गलती हमें कौन बताएगा? मालिक ही बताएगा। लेकिन मालिक गुरुदेव के मुखारबिंद से फरमा के बताएंगे। यानी गुरुदेव ने जो कह दिया, अब ये ये सोच लें कि गुरुदेव ने जो कह दिया वही अटल सत्य है, ये सौ प्रतिशत बात सही है। हमें हमारी व्यवहारिक और व्यावसायिक और दुनियादारी की बुद्धि से कभी कोई बात यहाँ के नियम कायदे, यहाँ के परंपरा, यहाँ के ज्ञान अज्ञान से हमें यदि वो बात अधूरी और त्रुटिपूर्ण लगती है तब उसका क्या होगा? कुछ नहीं होगा। जो गुरुदेव की आज्ञा का पालन करेगा, दुनिया का काम बिगड़ जाए तो बिगड़ जाए, परमात्मा तो खुश हो जाएंगे, वो मालिक तो खुश हो जाएगा ना कि इसने गुरुदेव की आज्ञा का पालन कर लिया, ये अपने आने के लायक है, इसको बुलाओ। अब दुनिया का काम बिगड़ गया तो क्या हुआ? रामदास जी साहब से उनके गुरुदेव ने सत्तर चबूतरे बनवा के तुड़वा दिए। कोई ज़रूरी काम थोड़ी था। अब काम की ज़रूरत ज़रूरत को जो तोलेगा, नापेगा, अपनी बुद्धि लगाएगा कि इस रेत के चबूतरों को बनाने के करना क्या है गुरुदेव को। गुरु साहब ऐसी आज्ञा क्यों दे रहे हैं? फालतू ही दे रहे हैं, बनावे फिर तुड़वाते हैं, बनावे तुड़वा, बन भी गया तो क्या करना है, इसका ज़रूरत क्या है अपने को? अपने तो बहुत बड़ा आश्रम बना हुआ है। लोग कहते हैं कि और ज़्यादा विस्तार करने की ज़रूरत क्या, आपको क्या तकलीफ हो रही है? अपने इतना बना हुआ बहुत है, कोई बात नहीं, ये तो सही बात है, अपनी अपनी समझ का फेर है। तो रामदास जी साहब सत्तरवार चबूतरा बना करके तोड़ने पर भी उनके मन में ये नहीं आया कि ये गुरुदेव जो आज्ञा दे रहे हैं इसमें क्या फ़ायदा।
ऐसा आ जाएगा तब वो फालतू की मेहनत तो बच जाएगी, लेकिन उधर मालिक प्रसन्न होने वाले हैं जिस तरीके से सरलता से फ्री में, वो रास्ता रुक जाएगा। इसलिए जिन्होंने गुरुदेव की आज्ञा को मालिक की आज्ञा मान करके पालन किया, उनका जो सबसे बड़ा वाला लाभ है वो तो हो ही गया। अब बाकी छोटे लाभ हुए कि नुकसान हुए, उनका हिसाब दुनिया वाले लगाते रहेंगे। जो लाभ कभी प्राप्त नहीं हो सकता, जिस मालिक के घर में जाना अगम है, जिसका रास्ता हम नहीं जानते, जिस पर चलना दुश्वार है, गुरुदेव की आज्ञा पालन के कवच के भीतर रह करके हम इस दुर्गम रास्ते को, संकट से भरे हुए रास्ते को, शत्रुओं से घिरे हुए रास्ते को सरलता से पार कर सकते हैं। गुरुदेव की आज्ञा हमारा कवच है। समर्थ गुरु रामदास जी साहब शिवाजी महाराज के गुरु थे। तो बचपन पुराने समय में ऐसा रिवाज था, और किन्हीं किन्हीं घरों में किसी किसी फिरके में होगा। तो समर्थ गुरु रामदास जी के प्रिय सेवकों में शिवाजी महाराज भी थे, जो बाद में सता पूना के, और उन्होंने मराठा साम्राज्य की स्थापना की। औरंगजेब जैसे बड़े बादशाह से लोहा लिया और बाकायदा डंके की चोट पर जीते। उनकी कैद खाने से फलों की टोकरी में बैठ करके निकल गए दिल्ली से, और उनके राज को छेदते हुए पहुंच गए अपने दरबार में, अपने राज में। तो समर्थ गुरु रामदास जी के शिष्यों में शिवाजी थे। तो उनके एक शिष्य जो है वो झोली मांगने के लिए, पुराने समय में से रिवाज था, साधु महात्मा लोग अपने आश्रम पर किचन विचन नहीं रखते थे, उनके सेवक जाते थे और जो उनके अनुयायी लोगों के मकान होते थे। अभी भी हमारे राजस्थान में ये परंपरा रामसनेही संप्रदाय में सुबह जाकर के झोली मांग के ले आते हैं, जिसके घर में जो बनता है महाराज बाहर से आवाज़ लगाते हैं, राम महाराज, तो कहते हैं हाँ महाराज आए। और जो गृहिणियाँ होती है, माताएं बहनें, वो ला करके कोई रोटी सब्जी जो घर में बना दे देते हैं वो लाते हैं, और फिर उसी को प्रसाद भोग लगा करके उसका प्रसाद ले लेते हैं। तो ऐसा रिवाज गुरु समर्थ गुरु रामदास जी के दरबार में भी था। तो एक शिष्य लेने के लिए गया और एक कोई ऐसा गृहस्थी रहा होगा जो काली का उपासक था, काली माता का उपासक था और कट्टर था और उसका अपना इष्ट था। तो उसने जो है वो जाकर के उस गृहस्थ के दरवाजे पर आवाज़ लगाई, अलख निरंजन।
उसको गुस्सा आ गया, अलख निरंजन कौन होता है, जय माता की बोलना चाहिए, माता से बड़ी और कौन सी शक्ति है, कौन अलग कौन निरंजन। फालतू की बात पे बहस हो गई। तो जो समर्थ गुरु रामदास जी का सेवक था वो भी पक्का था अपने इष्ट का। उसने कहा अरे ऐसी माताएं कई हमारे ब्रह्म के चरणों में उधर जो है ना रे, रेत में लौटती रहती है, उनकी एक किरण के बराबर भी नहीं है आपकी। कौन सी काली माता और कौन सी शक्तियाँ और कौन सी दुर्गा, हम किसी को नहीं मानते, हम किसी से नहीं डरते। वो भी कट्टर था और ये भी कट्टर थे, फालतू झगड़ा नहीं करना चाहिए था, हो गया। इस बात पर समर्थ गुरु रामदास ने जहाँ अपना दरबार लगा रखा था और ब्रह्म पूजा का खंडन करते थे और सतोगुणी भक्ति का प्रचार करते थे, तो कई शक्ति उपासक तमोगुणी भक्ति का भी प्रचार, भक्ति में भी भेद हैं, देवी के शराब का भी भोग लगता है और मांस का भी भोग लगता है और बलि भी दी जाती है, तो ये तमोगुणी भक्तियाँ हुई। तो इनका भी कभी-कभी छोटी माया की शक्तियों में आपस में संघर्ष होता रहता है, तो दोनों शक्तियाँ भी तुल गई। अब वो दम, वो डरे नहीं, जो अलख निरंजन वाले सेवक थे उन्होंने कहा अरे देख लेंगे तेरी माई को, हमारे गुरुदेव समर्थ हैं, ऐसे कई आते हैं कई जाते हैं, तेरे से बने जो कर लेना। आ गए अपने गुरुदेव के दरबार में, उस घर से तो कुछ मिला नहीं था, जहाँ से मिले वो सब ले आए। गुरुदेव ने कहा, गुरुदेव अंतर्यामी थे, बोला आज झगड़ा करके आए हो क्या? बोला हाँ बाप जी झगड़ा तो हुआ। बोला किससे? बोला फला फला के यहाँ गया था, मैंने अलख निरंजन लगाया, वो तो गुस्से में आ गए तो मेरे से तो सहन नहीं हुआ, तो मैंने भी कह दिया तेरी माई और तेरी हम परवाह नहीं करते, जो बने सो कर लेना। समर्थ गुरु रामदास जी साहब ने कहा कि ऐसा झगड़ा अपन नहीं करते भैया, कोई कुछ भी कह दे अपने क्या बिगड़ता है। उसने बोला मेरे से सहन नहीं होता, आपकी कोई आपकी कोई हेटी करे, आपके बारे में कोई अपशब्द कह दे तो मैं कैसे सहन करूं। बोला करने में फ़ायदा है, चलो अब हो गया सो तो हो गया, अब वो जो है ना काली माई कुपित हो गई है, वो तेरे पर वार करने के लिए आएगी, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, तू निश्चिंत रह, आश्रम के बाद जाना नहीं, आश्रम के अंदर वो प्रवेश कर नहीं पाएगी, और भोजन करो और फिर प्रार्थना किए, सत्संग किए। शाम का समय हो गया, गुरु महाराज पोट गए ना लेट गए।
गुरु महाराज ने कहा, तू ऐसा कर, हमारे पाँव दबा और दबा, तेरे क्या सोना, दिन में सो जाना कल। बोला हाँ ये तो बड़ी सौभाग्य की बात है, मैं आपके चरण दबाता हूँ। गुरु महाराज ने सोचा ये कहीं इसको ठग नहीं ले माया। बोला देख एक सावधानी रखना, कोई तेरे को आवाज़ दे ना तो मठ के बाहर मत जाना, चाहे कोई भी बुलाने आ जाए। समझ गया हमारी बात? तो उन्होंने कहा हाँ हुजूर, मैं हरगिज रात को बाहर नहीं जाऊंगा। बोला देख दरवाजा, दरवाजे को लांग करके, चौखट को लांग करके बाहर जाना नहीं। अब काली माई उस पर वार करना चाहे तो गुरु महाराज के दरबार में तो उसकी हिम्मत नहीं पड़े अंदर घुसने की, जा नहीं सके। ये सत्य घटना है, समर्थ गुरु रामदास जी के जीवन चरित्र में लिखा हुआ है। अब वो माई जो है ना उसको बाहर बुलावे, अलग अलग तरह के रूप धारण करे, अप्सराओं जैसा रूप धारण करे, उसको बुलावे, हाव भाव से लुभाने की कोशिश करे। वो बेचारा कभी देखता भी है दरवाजे की तरफ, फिर गुरु महाराज के सेवा में लग, गुरु महाराज की सेवा में लगा हुआ, चरण दबा रहा। माया ने देखा कि ये तो कब्जे में आने वाला है नहीं और ये तो अपने गुरु के चरण दबा रहा है और इनके गुरुदेव तो अब क्या करें, अपन अंदर जाएंगे तो चोटी काट के अपने को धक्का मार के दो लात मार के निकाल देंगे तो क्या करेंगे, उनके सामने तो चलेगी नहीं। ये बाहर आ जाए तो इसका आज, इसका आज जो है ना तिया पांचा कर ही देवें, लेकिन वो तो आया नहीं बाहर। तो उसकी माँ का भेष बना करके माया दरवाजे पर आकर के उसका नाम लेके पुकारने लगी, बेटा इधर आना। उसने सुना मेरी माँ किधर बोल रही है, देखा दरवाजे पर माँ खड़ी है। एक बार तो भूल गए कि वो तो वो जो माया वाया का चक्कर था वो तो भूल गए, वो तो गई चली गई दिखती है, माँ बुलाने आई है घर से, इसका मतलब हो सकता है कोई काम हो। तो उठ करके जाने ही वाले थे, तभी गुरु महाराज के वचन याद आ गए कि कोई भी बुलाने आ जाए सूर्य उगने के पहले तू दरवाजे की चौखट पार नहीं करेगा, हमारे बात को ध्यान रखना, याद रखना, भूलना नहीं है, गलती नहीं हो जाए। बोला हाँ हुजूर नहीं होगी। बोला इसमें आज तेरे ऊपर बड़ा संकट है, लेकिन कोई चिंता की बात नहीं। तो तुरंत याद आ गया कि चाहे माँ हो चाहे कोई हो, मुझे भरोसा नहीं करना चाहिए। गुरु महाराज ने कहा था कि रात दिन उगने के पहले चौखट तो पार नहीं करनी है। तो मुंह फेर लिया, सेवा में लग गया। तब माया हार तक के चली गई। तो जो कहना है मुर्शिद का वही कहना है खुदा का। जो गुरुदेव कहते हैं वो गुरुदेव के मुखारबिंद मालिक की मौज को प्रकट करने का एक जरिया है। जैसे नहर में से खेतों में पानी दिया जाता है तो वो वो जो वो बनाए जाते हैं ना, हमारे वो राजस्थान के नाल पक्की नहर बनी हुई राजस्थान में, पंजाब से आई है, वहाँ पे वो मोखे बने हुए हैं और उनमें से पानी आता है। तो नहर का पानी खेत में आने के लिए जो नाला बना हुआ है उसके ज़रिए से तो नहर का पानी खेत में आएगा। इसी तरह से परमात्मा की, सच्चे मालिक की मौज हम तक आती कैसे है? गुरुदेव के मुखारबिंद के ज़रिए से। अब उल्टा सुल्टा कुछ भी कह दें, उस समय दिमाग लगाएंगे तब तो काम नहीं बनेगा, क्योंकि अपने समझ बूझ के उनकी हर बात में मसलत है। प्रेम प्रकाश में बाप साहब ने फरमाया, अनुचित उचित विचार तजी जे पालई गुरुबेन। अब एक संशय खड़ा हो जाएगा, क्या गुरुदेव कभी अनुचित भी कहते हैं क्या? जब अनुचित बात भी कह देते हैं, उचित बात भी कह देते हैं, तो ये तो दुनियादार भी करते हैं। बात यह है कि वो जो कह देते हैं वो हमारे समझ के परे है, उसमें अनुचित उचित का विचार करेंगे तो करते रहो विचार, फिर यहीं रह जाएंगे। अगर वो शिष्य सोच लेता कि गुरुदेव ने कहा तो क्या हुआ, मेरी माँ ये बुलाने घर पे कोई इमरजेंसी हो गई होगी, जाना पड़ेगा, जाऊँ। गुरुदेव ने कह दिया बाहर मत जाना, बाहर क्या है, बाहर तो गली के कुत्ते हैं, उनको तो मैं रोज मैं डरता नहीं उनसे, तो मारा जाता। अनुचित और उचित का विचार करने का हमारी हैसियत नहीं है, हमारा फायदा उसमें नहीं है। फिर मालिक की मौज हम पर क्यों प्रकट होगी? प्रकट होगी तो हमारा भला कैसे होगा? फिर परमात्मा की आज्ञा का पालन, कौन सी आज्ञा का पालन करेंगे? आज्ञा तो गुरुदेव के मुखारबिंद से निकली है, वही है। इसलिए बाप जी साहब ने फरमाया, अनुचित उचित विचार तजी जे पालई गुरुबेन, ते भाजन सुख सुयस के बसई अमर पतियेन। वे जगत में रहेंगे जब तक सुख और सुंदर कीर्ति को भी प्राप्त करेंगे और आखिर में हमेशा अजर अमर अविनाशी देश में यानी बाप जी के चरणों में विश्राम पाएंगे। यही बात अब्दुल साहब कहते हैं कि हमें तो हमारे गुरुदेव ने यही सिखाया और हम तो यही मानते हैं कि जो कहना है मुर्शिद का, जो मुर्शिद का कहना है वही कहना है खुदा का, किसी की भी न मानेगा अब्दू ही अड़ेगा। अब्दू साहब कहता है अब हमें कोई अड़ियल कहे, जिद्दी कहे, नादान कहे, मूर्ख कह ले, भले कह ले, हम तो इस बात पर अड़े हुए हैं, किसी की मानेंगे नहीं, मानेंगे तो एक गुरुदेव की। और इस सिद्धांत को कभी नहीं छोड़ेंगे कि जो गुरुदेव हैं वो परमात्मा के रूप हैं, जो उनकी आज्ञा है वो परमात्मा की आज्ञा है, जो उनका हाथ है वो परमात्मा का खुदा का हाथ है, और जो उनके चरण है वो परमात्मा के चरण हैं।
किसी की भी न मानेगा अब्दू ही अरेगा। तो ये ये बातें संतों की वाणी में, हिंदी भाषा में भी सभी संतों ने ऐसा फरमाया, बाबजी साहब ने स्वयं प्रेम प्रकाश में फरमाया। लेकिन इस गज़ल से बाबजी साहब बड़े उनकी मौज थी उन फ़कीर साहब पर, और उनके जो प्रिय शिष्य बाबजी साहब की सेवा में आते रहे, उनके दर्शन मैंने भी किए हुए हैं, उन पर बाबजी साहब बड़े खुश रहते थे। और देखिए वो इस्लाम के होते हुए भी बाबजी साहब पर उनकी ऐसी अटूट श्रद्धा कि अपने गुरुदेव यानी जो महाराज अब्दू साहब, जो महात्मा, जो फ़कीर साहब हुए, उतनी ही श्रद्धा उनकी बाबजी साहब के प्रति थी। तभी भला होता है। वो तत्व के पार की थे, हीरे की कीमत जानते थे, अपन नहीं जानते। तो ये कलाम मुझे याद आ गया। हालांकि उनकी एक वाणी और भी है कि मैं खाने में जाकर सिकवा इसका क्या करना, जितने हिम्मत देखेगा खुद साकी आप, वो भी इस शब्द संग्रह में बाप जी ने छपवाई है। तो वो हाथ से लिखी हुई कापी उनके पास रही होगी जिस पे उनके दादा गुरु साहब ने ये लिखे होंगे। वो बाप जी साहब से आके इसका मतलब समझते थे, तो बाप साहब उनको इस तरह से फरमाते थे। तो आज इसी बात पर विश्राम। बाप जी दया करें, हमें भी ऐसी दृढ़ता दे दें कि चाहे कोई आवाज़ दे, कोई प्रलोभन आ जाए, कितना खतरा आ जाए, गुरुदेव के चरणों को नहीं छोड़ेंगे। नहीं छोड़ेंगे तो बच जाएंगे। इसी के साथ विश्राम।
पूरब पुण्य भय परगट सतसंग के बीच में जाय परी।
सतसंग के बीच जाय पड़ी।
आनंद भयो जब संत मिले, वही शुभ दिन वही शुभ घड़ी।
वही शुभ दिन वही शुभ घड़ी।
दर्शन करत त्रय ताप मिटे, बिनु कौड़ी दाम में जाय तरी।
दर्शन करत त्रय ताप बिन कोड़ी दाम में जाय पड़ी।
पलटू आवागमन छूटा रज चरणन की जब शीस धरी।
पलटू आवा गवन छूटा रज चरणन की जब शीस धरी।